Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारी। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को नागरिक लिपि से संबंधित महत्वपूर्ण objective बताने वाला हूं, जो कि bihar_board एग्जामिनेशन के लिए महत्वपूर्ण होगा। तो सबसे पहला मेरा क्वेश्चन है कि नागरिक लिपि शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? गुणाकर मुले, रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर भोलानाथ तिवारी या बाबूराम सक्सेना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गुणाकर मुले। दो नंबर क्वेश्चन है कि गुणाकर मुले जी का जन्म कहाँ कब हुआ था? उन्नीस सौ पैंतीस में, उन्नीस सौ छत्तीस, उन्नीस सौ सैंतीस या उन्नीस सौ अड़तीस में। तो इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में। ऑप्शन ए सही है। गुणाकर मुले का जन्म कहाँ हुआ था? केरल में, तमिलनाडु में, महाराष्ट्र में या उत्तर प्रदेश में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के अमरावती गांव में हुआ था। चार नंबर क्वेश्चन है कि गुणाकर मुले ने मिडिल स्तर की पढ़ाई किस भाषा में की? मराठी, पंजाबी, बंगाली भाषा या अंग्रेजी भाषा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मराठी भाषा में। पाँच नंबर है गुणाकर मुले ने अंग्रेजी व हिंदी की पढ़ाई कहाँ पर की? दिल्ली में, जैनपुर में, वर्धा में या इलाहाबाद में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वर्धा में। छः नंबर है गुणाकर मुले ने विभिन्न विषयों पर कितने निबंध लिखी है? पंद्रह सौ से अधिक या ढाई सौ से अधिक? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ढाई सौ से अधिक पुस्तकें लिखी हैं। भारतीय लिपियों की कहानियाँ किनकी प्रसिद्ध है? गुणाकर मुले, नलिन विलोचन शर्मा, महादेवी वर्मा या सुमित्रानंद पंत। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गुणाकर मुले। आठ नंबर क्वेश्चन है कि गुणाकर मुले की मृत्यु कब हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे में, उन्नीस सौ निन्यानवे में, दो दो हज़ार पाँच में या दो हज़ार नौ में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी दो हज़ार नौ में।
नागरिक लिपि शीर्षक पाठ किस पुस्तक से लिया गया है? अक्षरों की कहानी से या भारत भारतीय लिपियों की कहानी से या अक्षर कथा से या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारतीय लिपियों की कहानी से लिया गया है। नागरिक लिपि के आंतरिक लेख हमें कहाँ से मिलते हैं? ऑप्शन ए है पूर्वी भारत से, बी है पश्चिमी भारत से, डी सी है दक्षिणी और डी है उत्तरी भारत से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दक्षिणी भारत से। बेतमा दान पत्र किस समय का है? एक हज़ार पाँच, एक हज़ार बीस या एक हज़ार इक्कीस या एक हज़ार बाईस या एक हज़ार तेईस ईस्वी का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एक हज़ार बीस ईस्वी का है। बारह नंबर है, उत्तर भारत के नागरिक लिपि के लेखक कब से मिल मिलने लगते हैं? नागरिक लिपि तो आठवीं सदी, छठी सदी, नौवीं सदी या डी चौथी सदी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आठवीं सदी से। नेपाली भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? गुरुमुखी, खरोष्ठ, ब्राह्मणी, ब्राह्मणी भाषा या डी देवनागरी लिपि। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी देवनागरी लिपि हो जाएगा। इन्होंने किस पुस्तक में पुरानी लिपियों को विस्तृत जानकारी दी है? संस्कृत अक्षर कथा, प्राचीन भारत का इतिहास या डी पूरा लिपि शास्त्र में। ठीक है, तो ये सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अक्षर कथा में। ये तो भारतीय कहानी से ली गई है, लेकिन जो अक्षर कथा पुस्तक है उनमें पूरी जानकारियाँ मिल जाती है। ठीक है, तो इसका सी बी आंसर सही हो जाएगा। गुप्तों की राजधानियाँ को क्या कहा गया होगा या क्या कहा जाता होगा उस समय? पाटलिपुत्र, कुसुमपुर, बिलासपुर या देवनगर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी देवनगर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि बंगला लिपि प्राचीन नागरिक लिपि की क्या है? बहन है, भले पुत्री है, बहन है, भगिनी है या बहू है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी बहन है।
अगला जो सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि केरल के शासकों के द्वारा सिक्कों पर वीर केरलस्य शब्द किस लिपि में लिखी गई है? नागरिक लिपि, ब्राह्मणी लिपि, नंदी नागरी लिपि या गुरुमुखी लिपि। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए नागरिक लिपि। पहले पहल किन राजाओं ने लेखों के लिपियों को ही नंदी नागरी नाम दिया गया था? देवगिरी की राजाओं, विजय नगर के राजाओं, राष्ट्रकूट के राजाओं या चोल राजाओं ने। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विजयनगर के राजाओं ने। उत्तर भारत की विशेष स्थापत्य शैली को क्या कहते हैं? ललित शैली, अभी नागर शैली या बी ब्राट शैली या नगर शैली। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नगर शैली। देवनागरी लिपि में मुद्रण के टाइप कब कब बने? दो सदी पहले, दो दशक पहले या बीसवीं सदी में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दो सदी पहले। नागरी लिपि कब एक सर्वदेशिक लिपि बन गई? पंद्रहवीं सदी में, ईसा पूर्व काल में, आठवीं से ग्यारहवीं सदी में या डी कभी नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आठवीं से ग्यारहवीं सदी में। पहले दक्षिण भारत की नागरिक लिपि क्या कहलाती थी? नंदी नागरी या कोंकणी या ब्राह्मणी या फिर सिद्धम कहलाती थी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी सिद्धम कहलाती थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। इस्लामी शासक का आरंभ काल है बारहवीं सदी, तेरहवीं सदी, चौदहवीं सदी या फिर पंद्रहवीं सदी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए बारहवीं सदी। किस शासक ने अपने अपने सिक्कों पर राम सिया यानी राम सीता की आकृति और नगरी लिपि में राम सिया शब्द अंकित किया था? शेरशाह ने, हरिहर ने, अकबर ने या फिर चंद्रगुप्त द्वितीय ने। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी अकबर ने।
मराठी भाषा किस लिपि मराठी भाषा की लिपि कौन सी है? ब्राह्मणी, नंदी नागरी, देवनागरी या फिर मराठी लिपि। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी देवनागरी लिपि। टकसाल का संबंध किससे है? सिक्कों से, अभिलेखों से, लिपि से या अनाज के ढेरों से? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सिक्कों से। श्रवण बेलगोल स्थान का संबंध किससे है? कहाँ से है? जैन धर्म, बौद्ध धर्म या सिख धर्म? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जैन धर्म से। सिद्धम क्या है? ठीक है, तो एक मंत्र है, सिद्धम योगी है, साधु है या एक प्रकार की लिपि है। तो यह एक प्रकार की सिद्धम लिपि है। उनतीस नंबर है, किसे देवनागरी की संज्ञा दी गई है? प्रयाग, काशी, मथुरा या फिर उज्जैन को? तो काशी को देवनागरी की संज्ञा दी गई है। हिंदी के आदि कवि कौन है? सरपाद, तुलसी, वाल्मीकि, निराला। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सरपाद। बी नंबर है, अमोघ वर्ष कौन था? ठीक है, ऑप्शन ए है एक विद्वान थे, प्रख्यात राष्ट्रकूट राजा थे, या एक कवि थे, या एक राजवैद्य थे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रख्यात राष्ट्रकूट राजा थे। मिहिर भोज की ग्वालियर प्रशासित किस भाषा में है? प्राकृतिक, अपभ्रंश, संस्कृत या फिर हिंदी भाषा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हिं ऑप्शन सॉरी इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी संस्कृत भाषा। यानी जो मिहिर भोज की ग्वालियर प्रशासी की जो भाषा मिलती है वो पहले संस्कृत थी, संस्कृत से मिलती जुलती है। अगला है, बेतमा कहाँ है? इंदौर के पास, इलाहाबाद के पास, पुणे के पास या फिर पटना के पास? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इंदौर के पास।
दक्षिण भारत के पांड्य प्रदेश से किस राजा के पालियम ताम्रपत्र मिले हैं? महेंद्रपाल, राजा वरगुण या राजा भोज या श्री गंगाराज का? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राजा वरगुण का। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है हमारा, किस शासक ने अपने सिक्कों पर राम सीता की आकृति और नागरिक लिपि में राम सिया शब्द अंकित की थी? तो ये तो बता दिए हैं कि जो अकबर थे वही किए थे। अगला, केरल के शासकों के द्वारा सिक्कों पर वीर केरलस्य शब्द किस लिपि में लिखवाई गई थी? नागरिक लिपि, ब्राह्मणी लिपि, नंदी नागरी लिपि या फिर गुरुमुखी लिपि? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नागरिक लिपि। दक्षिण भारत के पांड्य प्रदेश से किस राजा के पालियम ताम्रपत्र मिलते हैं? महेंद्रपाल, राजा बरगुन या राजा भोग या फिर श्री गंगाराज? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राजा वरगुण का। ठीक है, अड़तीस नंबर क्वेश्चन है हमारा, अड़तीस नंबर कि देवनागरी लिपि में मुद्रण के टाइप कब बने? तो वो दो सदी पहले बने थे, ये भी बता दिए हैं। अगला क्वेश्चन देखा जाए, उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, पहले दक्षिण भारत की नागरिक लिपि क्या कहलाती थी? ठीक है, नंदी नागरी, कोनार, कोंकणी, ब्राह्मणी या फिर सिद्धम कहलाती थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सिद्धम कहलाती थी। ठीक है, तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन खत्म हुआ। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.